Hey guys, what's up? My name is Aarush, welcome to the channel. और आप लोगों ने कुछ उड़ती उड़ती खबर सुनी थी पिछले साल की 2021 में अपने को Intel के ग्राफिक कार्ड देखने को मिल सकते हैं, but 2021 is almost closely to an end, सिर्फ चार महीने बचे हैं यार, और अभी तक के तो कुछ पता नहीं चला कि कब लॉन्च होंगे। बट एक दिन पहले, इस वीडियो डलने से एक दिन पहले Intel ने अपने यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो डाली थी जिसमें वो बताता है कि yes the rumours were correct, 2021 नहीं 2022 में अपने को देखने को मिलने वाले हैं, वो भी क्वार्टर वन में इनके नए ग्राफिक प्रोसेसर्स। वो क्या होने वाले हैं, उसका नाम क्या है, वैसे तो नाम रखा गया है Intel Arc, कोड नेम है या ओरिजिनल नेम है ये तो भाई 2022 में ही पता चलेगा, but right now it is called Intel Arc graphic cards. और ये ग्राफिक कार्ड्स में ये तक बोला गया है, ये जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी चल रही है ना मार्केट में इस टाइम ग्राफिक कार्ड्स में, रे ट्रेसिंग से लेके सुपर सैम्पलिंग तक सब कुछ आपको देखने को मिलने वाला है। सो ये जो ग्राफिक कार्ड है ना, आई गेस की जो तीन मेजर लीग होती है, और अगर Intel इन तीन मेजर लीग को एक साथ लॉन्च कर देता है, खाली टॉप एंड पे कम्पीट नहीं करता है इनिशियल क्वार्टर्स में, तो मैं ये सोच रहा हूँ कि यार अगर ये परफॉर्म कर पाए और अगर इनकी प्राइसिंग अच्छी रखी गई तो जो AMD और nvidia की ये जो चल रही है ना डुओपोली इतने सालों से, वो यूं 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 गिरेगी, एकदम इनवर्स मेरे को लगता है गिरने वाली है। But the only thing is कि परफॉर्मेंस इसकी किस तरीके से होगी, क्योंकि Intel ने पहले भी ट्राई किया था, सक्सेसफुल नहीं हो पाया था। Let's see this time they are successful and I hope they are successful, जिसकी वजह से ना यार मेरे को ग्राफिक कार्ड नया लेना है, बट प्राइसिंग आपको भी लेना होगा, बट प्राइसिंग तो Intel आता है, अच्छी प्राइस रखता है, प्राइस कंपटीशन बढ़ता है, हो सकता है कुछ अच्छे ऑफर्स हम लोगों को दूसरे ब्रांड की तरफ से भी देखने को मिल जाए। तो ये एक चीज़ है जो मेरे दिमाग में चल रही थी, तो आई थॉट कि आप लोगों तक शेयर करी जाए। वैसे Intel Arc graphic card पर अगर मैं वापस आऊँ और इसके बारे में आपको फिर से बताऊँ, तो Intel ने अपनी वीडियो में कुछ सैम्पल्स डाले थे कुछ गेम्स के, जैसे कि मेट्रो एक्सोडस हो गया, तो वो गेम्स बहुत ही स्मूथ चल रहे थे। हालांकि कोई यहाँ पे बेंचमार्क नहीं बताया गया हम लोगों को कि उसमें क्या एफपीएस देखने को मिलेगा, क्या रिस्पॉन्स टाइम है, या कितनी वी आर एम्स वो यूटिलाइज कर रहा है जिस परफॉर्मेंस को शोकेस कर रहे हैं दिखाने में, ये अपने को देखने को नहीं मिला। बाकी तो उन्होंने ये बताया कि हाँ ग्राफिक कार्ड हमारे पास एक है जो कि अगर आप लगाओगे तो आपका गेम जो है इतना स्मूथ तरीके से चल पाएगा बिना किसी लैग वगैरह के। तो इतना तो कंफर्म है कि ग्राफिक कार्ड आने वाले हैं, क्वार्टर वन 2022 में आने वाले हैं। अब क्या परफॉर्मेंस क्या एफपीएस होगी वो तो भैया आगे वाले टाइम पे ही पता चलेगा। और अगर आपको जानना है ये सब चीज़ें तो चैनल को यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोस जैसे पता चलती है ना तुरंत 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 पड़ती हैं चैनल पे। कुछ पंद्रह मिनट भी नहीं लगता है मेरे को सोचने में कि वीडियो किस तरीके से बनानी है, बस इम्प्रॉम्प्टू निकलता है यूं। तो कर दो भाई चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर दो उन लोगों को जो लोग थोड़ा खुश हो जाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद, है ना।
तो don't forget to hit the like share and subscribe button. With that I would just like to wrap this video for now. Till we meet again, tata, bye bye and sayonara. मिलते हैं अगली वीडियो में। Take care.